श्री विद्यासागर जी के चरणों में झुका रहे अपना माथा, जिनके जीवन की हर चर्या बन पड़ी स्वयं ही नवगाथा। जैनागम का वह सुधा कलश जो बिखराते हैं गली गली, जिनके दर्शन को पा कर के खिलती मुरझाई हृदय।
ओम ह्रूं श्रमण संस्कृति संवर्धक आचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्र अत्र अवतर अवतर संभव षटिति आह्वानम। ओम ह्रूं श्रमण संस्कृति उन्नायक आचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्र अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठाठा इति स्थापनम। ओम ह्रूं श्रमण संस्कृति संवर्धक आचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्र अत्र मम सन्निहितो भव भव वसट सन्निधिकरणम।
सांसारिक विषयों में पढ़कर मैंने अपने को भरमाया, इस राग द्वेष की वैतरणी से अब तक पार नहीं पाया। तब विद्या सिंधु के जल कण से भव कालुष धोने आया हूँ। आना जाना मिट जाए सभी का बंध काटने आया।
ओम ह्रीं श्री एक सौ आठ आचार्य विद्यासागर मुनिंद्राय।
ओम ह्रूं शुद्धोपयोगी भावलिंगी संत आचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। जन्म जरा मृत्यु विनाशनाय जलम निर्वपामेति स्वाहा।
क्रोध अनल में जल जल कर अपना सर्वस्व लुटाया है, निज शांत स्वरूप न जान सका, जीवन भर उसे भुलाया है। चंदन सम शीतलता पाने अब शरण आपकी आया हूँ। संसार ताप मिट जाए सभी का चंदन वंदन को लाया।
ओम ह्रूं सताष्ट गुण विभूषिताचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। संसार ताप विनाशनाय चंदनम निर्वपामेति।
इन विषय भोग की मदिरा पी मैं बना सदा, ला तृष्णा को तृप्त करे जितनी उतनी बढ़ती इच्छा ज्वाला। बन न सके यह भाव हृदय में।
ओम रोम अखंड उत्तम ब्रह्मचर्य पालकाचार्य गुरुवर्ष विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। कामबाण विध्वंसनाय पुष्पाणि निर्वपामेति।
मोहांधकार से व्याकुल हो निज को नहीं मैंने पहचाना, मैं राग द्वेष से इस हाथ रहा बस पछताना। यह दीप समर्पित है मुनिवर, सबका तुम दूर भगा देना। तुम ज्ञान दीप की बाती से सर्व अंतर दीप जल।
ओम ह्रूं साक्षात मोक्ष मार्ग प्रकाशकाचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। मोहांधकार विनाशनाय केवल ज्ञान प्राप्त दीपम निर्वपामेति स्वाहा।
इन अशुभ कर्म ने घेरा है मैंने अब तक यह माना था, बस पाप कर्म तज पुण्य कर्म को अपनाना था। शुभ अशुभ कर्म सब रिपुदल है, मैं इन्हें जलाने आया हूँ, इसलिए गुरु के मैं अब धूप चढ़ाने।
ओम ह्रूं विश्वहित चिंतकाचार्य गुरुवर्ष विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। अष्टकर्म दहनाय धूपम निर्वपामेति।
भोगों को इतना भोगा कि खुद को ही भोग बना डाला। साधे और साधक का अंतर हमने आज मिटा डाला। मैं चिदानंद में लीन रहूं, पूजा का यह फल पाना है। आना था जिसके द्वारा वह मिल बैठा मुझे ठिकाना।
ओम ह्रूं प्रतिपल श्रुत चिंतकाचार्य गुरुवर्ष विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। महामोक्ष फल प्राप्त फलम निर्वपामेति स्वाहा।
जग के वैभव को पाकर मैं निस दिन के मस्त रहा, चारों गतियों की ठोकर को खाने में ही अभ्यस्त रहा। मैं हूँ स्वतंत्र ज्ञाता दृष्टा, मेरा पर से क्या नाता है। कैसे अनर्घ पद पा जाऊं, बस अरुण भावना भाता।
ओम ह्रूं महामुनि महामुनि महामनीषी संतशिरोमणि आचार्य गुरुवर्षि विद्यासागर जी महामुनीन्द्रेभ्यो नमः। अनर्घ पद प्राप्त अर्घ्यम निर्वपामेति स्वाहा।
ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। अहिंसा परमो धर्म की आचार्य गुरुवर श्री कुंद कुंद भगवान की, आचार्य गुरुवर श्री ज्ञान सागर मुनि महाराज की।
संतशिरोमणि आचार्य गुरु विद्यासागर जी महाराज की।
वैसे जीव दिखता नहीं है, लेकिन फिर भी जीव का नाम आता सर्वप्रथम, और जीव से विपरीत लक्षण को रखने वाला अजीव होता है। उस अजीव में भी बहुत सारे अजीव दिखते नहीं, जैसे धर्म द्रव्य, अधर्म द्रव्य, काल द्रव्य आदि, इनको भी हम अजीव मानते हैं, किंतु आचार्यों ने इन्हें ज्ञेय तत्व माना। जानने योग्य तो है, लेकिन हमारे जानने योग्य नहीं है। कैसे? अजीव में धर्म द्रव्य हमारे वश की बात नहीं, धर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य दोनों ही नहीं जान सकते हम। काल को भी हम नहीं जान सकते। आकाश कहते तो हैं ये नीला आकाश है, लेकिन आकाश जब अमूर्त है, अजीव है, तो उसमें रंग रोगन कहाँ से आएगा। अब इसमें एक और है, अजीव में दो प्रकार हैं। ये ज्ञेय तत्व तो हो गया, एक निर्जीव भी होता है, जिसमें से जीव निकल चुका है वह निर्जीव होता है, और जिसमें जीवत्व है ही नहीं उसको अजीव कहते हैं।
अब ये हमारी स्थिति निर्जीव की है, कभी मिल जाता है, कभी वह छूट जाता है। जब छूट जाता है तो निर्जीव हो जाता है, और जब तक छूटता नहीं तब तक उसे हम जीव कहे क्या निर्जीव कहे, अजीव तो नहीं कह सकते। ये बहुत दिक्कत वाली बात है। कभी कभी जीव उचट जाता है, मन में पसंद कुछ नहीं आता है, कहाँ जाएं समझ में नहीं आता। ऐसी हालत में इसको अपने भान ही नहीं रह पाता। अरे यह आता है और चला जाता है। ये बात तो बिल्कुल ठीक है, स्वाध्याय के समय पर समझ में कुछ आता है, लेकिन जब व्यतीत होती है, घटना घटने लग जाती है, उस समय हम बेहोश जैसे हो जाते, कुछ समझ में नहीं आता। महापुरुष भी भटकते हुए नजर आते हैं। महापुरुष कैसे कहा महाराज? शास्त्रों में ही लिखा है इसलिए कहा है। राम पुराण पुरुषोत्तमों में आ जाते हैं, पुरुष तो हैं लेकिन उत्तम पुरुषों में आ जाते, लेकिन सीता को ढूंढने के लिए जाते हैं। ग्रंथों में तो लिखा है, कभी नदी को जा कर के पूछे, कभी पेड़ को जा कर के पूछे, कभी पक्षियों को जा कर के पूछे, कभी और को पूछे, कंकड़ पत्थरों को भी तुमने मेरे सीता के चिन्ह को देखा है क्या? यदि देखा है तो बताओ, हमें शांति मिल जाएगी। इसको सुन करके ऐसा लगता है हम अपने आप को पागल ही नहीं मानते, लेकिन है अवश्य <laughs> है अवश्य। इनको पढ़ करके भी हम उनसे भी आगे बढ़ जाते हैं। समझ में नहीं आता, लेकिन समझने के लिए हम अवश्य प्रयत्नशील है। जब अच्छा अनुकूल रहता उस समय अन्य विषयों में न रह करके इसको समझने का प्रयास कर लेना चाहिए। जितने क्षण हम इसके जानने में, देखने में, अनुभव में, संवेदन में जो घटित हुए क्षण उनको स्मरण में ला करके ये देखते हैं। एक स्थान पर हमने पढ़ा था, अच्छे स्वप्न जब आते हैं वो निकल तो जाते हैं, वो तो रहते तो है नहीं, लेकिन उनको बार बार स्मरण कर लेना चाहिए। और जो बुरे आते हैं उनको याद करना ही नहीं चाहिए। अथवा कोई अनर्थ हमसे घटित है तो उसको बार बार याद करना चाहिए और अपने हाथ से चाटा अपने आप को। ये बिल्कुल प्रतिक्रमण में लिखा है, अंतो अंतो डज्झमी पच्छत्तावेने, अंदर ही अंदर दग्ध होता हुआ पश्चाताप रूपी अग्नि के द्वारा। यहाँ पर कोई सुन नहीं रहा है, किंतु वह सुना रहा है अपने आप को। क्या दशा मेरी हुई, अब समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा। तो उस समय वह बार बार अंतो अंतो डज्झमी, और कंठगत प्राण जैसे होते हैं ऐसे वो कंठ में अवरुद्ध होता है। कई बार अपने आप के अनर्थों के बारे में सोचते हैं, रोया नहीं जाता है किंतु कंठ अवरुद्ध हो जाता है। वो होना चाहिए कि कम से कम अपने की हुई गलती के बारे में प्रतिक्रमण इसीलिए रखा गया है। और कहा जिस प्रकार स्वाध्याय करते हो उससे कई गुना प्रतिक्रमण को दोहराओ और वो कुंद कुंद देव ने भी नियम सार में प्रतिक्रमण को स्वाध्याय के रूप में गिना है। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। वंदना, स्तुति और प्रतिक्रमण आदि आदि ये स्वाध्याय के अंतर्गत आ जाते हैं। इनको करने से अपने आप के स्व का अध्याय, स्व का ज्ञान, स्व का संवेदन, स्व की गलती आदि ये सारे के सारे सामने आ जाते हैं। हम कई बार निर्जीव जैसे इस शरीर को छोड़ करके चले गए, उसमें से एक वह भी निर्जीव है। आचार्यों ने कहा है ग्रंथों में, असंख्यात अर्ध पुद्गल परिवर्तन काल तक आपके द्वारा धारण किया हुआ जो देह शरीर था, वह छूटने के बाद आप तो चले गए दूसरे पर्याय में, किंतु वह पड़ा रहा। और असंख्यात का अर्थ बहुत दूर होता है, उसको यूं कह दो असंख्यात तीर्थंकर चौबीसी हो जाए उतना काल तक वह निर्जीव आपके द्वारा, या आप ही समझ लो, वहाँ पड़ा रहता है। आप मान लो देव हो गए तो वो पड़ा हुआ देखने को मिलता है। बर्फादिक में जहाँ कहीं भी रह गया रह गया, और असंख्यात पुद्गल परावर्तन काल तो बहुत रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि हमारा अतीत क्या था, आज क्या है। पुनः वो नया शरीर मिला तो उसी में गाफिल हो रहा है। और वह कितना बड़ा मत्स्य भी हो सकता है, पाँच सौ धनों से से भी बड़ा। अब क्या करना चाहते हो आप बताओ, कौन से शरीर को प्राप्त करना चाहते हो? करना तो है, किंतु जिसकी करने से केवल हम विषयों से बच करके, क्योंकि औदारिक शरीर मिलता है तो ही विषयों से हम बच सकते हैं पूर्ण रूप से, बाकी कोई पर्याय सार्थक नहीं है। तो इसलिए आप लोग अन्य ज़्यादा विचार नहीं किया करो। बच्चे का क्या होगा, बच्चा सोचता है पिताजी का क्या होगा, बच्चा सोचता है कि दादाजी का क्या होगा, प्राय करके पिताजी दादाजी के बारे में कुछ सोचते ही नहीं। हमारा तो कर्तव्य है कम से कम दादाजी के बारे में हम ही सोचे। दादाजी भी नाती के बारे में बहुत सोचता है, जाते जाते भी वापस आ जाता। कहाँ जाते? मान लो मरण होने को है तो भी नहीं होता, मरण ही नहीं होता। क्यों नहीं होता? तो पिताजी कहते हैं नाती का बहुत मोह है, नाती के बारे में सोच रहा है। बावला, स्वयं के बारे में तो सोच ले। जो स्वयं के बारे में सोचता है वो सही स्वाध्याय करता है। स्वस्य अध्ययनं करोति यः स स्वाध्यायशीलः। वो स्वाध्यायशील माना जाता है। एक कई बार ये छूटा मिला, छूटा मिला मिला तो औदारिक शरीर मिले और मनुष्य का मिले, और मुनि महाराज जैसे हमेशा हमेशा सोचते हैं संतुष्टो भट्ट पानेशु। एक बार इसको देना है वेतन, भाड़ा, भाड़ा समझते हो हैं? किराया, किराया, इसको किराए तो देना तो पड़ेगा, अच्छे किराए देना चाहिए। हम तो अच्छे ढंग से किराए देने के लिए कहते हैं कि वह विषय न बने किंतु किराया बने, और उसको जो काम करता है लेबर, वो उसको देते हो कि नहीं अच्छे ढंग से, भैया इसके माध्यम से तो दुकान चल रही है। उसी प्रकार हमारी भी तो ये दुकान चलती है। जब कभी भी ग्राहक आते हैं, आलस छोड़ करके ग्राहक की बात को सुनना पड़ता है, जिसके द्वारा, क्यों आप लोगों की जब दुकान चलती है तो कैसा होता बताओ? महाराज पानी भी नहीं पीते, चाय तो दूर की बात है। इसी प्रकार आगे के भाव के बारे में यदि मान लो मार्ग सही सही निकलता है तो बहुत खुशी होती है कि शास्त्र में लिखा है केवल संतुष्टो भक्त पानिश, केवल संतोष हो लेना, जो कुछ भी मिला है अपने कर्म के उदय में, उसमें क्या है, कुछ नहीं है, किंतु वह कर्म निर्जरा के लिए कारण होता है। एक बार इसको भाड़ा देता है और चौबीसों घंटा उससे काम लेता है। हाँ, और देता भी रहता है वो अच्छे ढंग से, बीच बीच में उपवास आदि करता है, रसों का त्याग करता है, कुछ कम भी देता है। इस प्रकार उसका ग्राहक के साथ बना रहता है। आप लोगों का भी कर्तव्य है मोटा ताज़ा होना, ये आपकी वश की बात नहीं। नाम कर्म का यदि उदय है तो वह बिना विशेष भोजन के भी मोटा ताज़ा हो जाता है, और अच्छे भोजन मिलने के बाद भी चींटी जैसे हमेशा हमेशा रे बोरे की बोरी में रहने वाला प्राणी कभी भी हट्टा कट्टा नहीं आया, वो बिल्कुल, लेकिन उसकी शक्ति रहती है, थोड़े से भी पकड़ ले आपको, फिर आपकी नींद ही उड़ जाए और नींद में ही उसको खुरचने लग जाएंगे आप। तो ये सब क्या है? ये कर्मकृत फल हैं। इनको समझ करके बंती को जैसे सामाय करने से पूर्व में कहाँ पर अपने लिए प्रतिकूल नहीं है वहाँ पर जा कर के बैठे, और फिर बाद में बैठने के उपरांत कुछ होता होने दो। ऐसे रत्नगण श्रावकाचार्य इत्यादि में दिया है। आप लोगों को जितना समय मिले उतना खाली में आप और हरन सिद्ध हरन सिद्ध हरन सिद्ध हरन सिद्ध, इतना तो आता है ना। हाँ, ओंकाराय नमो नमः, ओंकाराय नमो नमः, ओंकाराय नमो नमः। वही ओंकार को मुनि महाराज भी ओंकारम बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। ऐसे आप ये ओंकार पद को स्मरण करके, जबकि बड़े बड़े योगी लोग भी उसको याद करते हैं, हमें नमोकार मंत्र और ओंकार जाप करते समय ऐसा होता है कि उपवास में भी बहुत आहार करके क्योंकि यह ऐसा ही कार्य करता है। असंख्यात कर्म की जो निर्जरा होती है उस समय हमारा जीवन जो है एक प्रकार से अन्यत्र से हट कर के केवल जीवन क्या है इसके बारे में लग जाता है। आप लोग बैठ जाता तो बैठ जाते हैं, बस कर दो महाराज, ऐसे कहते ही नहीं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, अब तो बहुत ही कम कर लिया है। हमने ग्राहकों को बहुत कुछ दे दिया ऐसा हमें लगता है, नहीं दिया तो बताओ, सही है, सही बात। हाँ, इसीलिए अब हम आरिकाएँ हैं, महाराज हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, संघ हैं, आदि आदि को कह रखा है कि पुराने ग्राहकों को भी पहचानते जाओ और कह दो कि महाराज जी ने कहा है वो ग्राहक आ गया तो उसको संतुष्ट कर देना, ऐसा हमने कहा है। तो ऐसे द्वारा आप काम निकालना चाहिए और जल्दी से जल्दी समोसरण हम सब लोगों को मिल जाए, और कुछ नहीं चाहिए। अहिंसा परमो धर्म की जय।